सभी को स्वागत है फिर से एक नए रेसिपी में। तो आज हम हेल्दी breakfast बनाएंगे। तो breakfast बनाने के लिए यहाँ पर हमने पालक के पत्ते ले लिया है। तो पालक की पत्ते जो है बहुत ही हरा भरा एकदम फ्रेश है, आप देख सकते हैं। इसको दो से तीन बार अच्छे से साफ पानी से हमने वॉश कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, कढ़ाई में पानी ले लेंगे। पानी में जैसे बबल्स आना शुरू होगा तो हम इस पालक के पत्ते को क्या करेंगे, इस तरह से इसके अंदर डाल देंगे। बस इसमें तीन से चार मिनट के लिए हम इस तरह से इसको उबाल लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइम रखने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाएगा, ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगा। बस सॉफ्ट होने तक ही करना है, इसको बॉयल करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, ये जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाएगा, इस तरह से हम स्ट्रेनर से इसको स्ट्रेन कर लेंगे। इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, तो इस तरह से करना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक ब्लेंडिंग जार ले लेंगे और इसके अंदर इसको डाल देंगे। ये गरम में ही मैं कर रही हूँ, तो आप ये प्रोसेस को थोड़ी ठंडा होने के बाद भी कर सकते हैं। अब इसमें हाफ इंच अदरक हम डाल देंगे, साथ में चार से पाँच हम हरी मिर्च डाल देंगे। तीखा आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डालिए। इसके बाद इसको एक थिक पेस्ट हम बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको थोड़ी पास से दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इसमें पानी हमने अलग से नहीं डाला है। अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट ले लेंगे और उसके अंदर इसको हम डाल देंगे। ये पूरा हमने पालक की जितना भी पेस्ट बनाई थी डाल लिया है। अब ये कटोरी की नाप से हमने दो कटोरी जो है हमने गेहूं का आटा लिया इसमें। आप चाहे तो इसमें मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो कटोरी के हिसाब से मैंने चार टेबलस्पून जो है बेसन लिया है, साथ में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच हम अजवाइन लिया है, साथ में हम डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और ये सारी चीज़ को एक साथ हम हाथ से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और पालक की जो पेस्ट हमने बना के तैयार किया था उसी में जितना पानी है उसी से इस आटा को हम तैयार करेंगे। अलग सा हम पानी तब तक नहीं डालेंगे जब तक हमें लगता नहीं है। अगर ये डो बनाते टाइम आपको लगता है थोड़ी पानी की एक्स्ट्रा ज़रूरत है तो तभी आप एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं, बट वो भी आप देख लीजिएगा कि आपको उसमें ज़रूरत हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए, एक सॉफ्ट डो जो है हमने तैयार कर लिया है। अब डो तैयार करने के बाद मैंने एक टेबलस्पून के जैसे इसमें तेल डाला है और फिर से इसको अच्छे से मसल लेंगे इस तरह से।
और इसकी डो को हम सेट कर लेंगे। तो ये देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है और अब इसको हम ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, फ्रेंड सर्कल में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमने रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया है। अब 10 मिनट के बाद हम चेक कर रहे हैं तो ये देखिए आटा जो है एकदम पूरी तरह से सेट हो चुका है। अब इसमें से हम इस तरह से लोइया बना लेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि आज हम पालक की paratha बना रहे हैं। तो पालक की पराठे कई तरीक़ा से बनाते हैं, तो सबसे इजी जो प्रोसेस है वही मैं आपको शेयर कर रही हूँ। तो आप देखेंगे कि मेरा जो paratha बनाने का प्रोसेस है, इसी प्रोसेस से अगर आप बनाते हैं तो पराठे जो है एकदम गुब्बारों के जैसे फूलेगा और बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट बनेगा। आप चाहे तो इसको क्रिस्पी भी बना सकते हैं, चाहे तो सॉफ्ट भी बना सकते हैं। तो मैं दोनों प्रोसेस आपको बताऊंगी करते टाइम। तो यहाँ पर पराठे की जो शेप है अपने पसंद के हिसाब से आप कोई भी शेप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ट्रायंगल शेप में बना रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से। तो अभी क्या करेंगे, पराठे जो हैं आप मोटा ज़्यादा बना सकते हैं या तो फिर पतला भी बना सकते हैं, जैसे आपको सूट होगा। तो मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की ही बना रही हूँ। तो इस तरह से सूखा आटा डाल के हमने इसको बेलन से बेल लेंगे। सुबह सुबह अगर आप breakfast में कोई भी पराठे अगर बनाना चाहते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। मुझे तो paratha खाना बहुत पसंद है और स्पेशली paratha बनाने के बाद आपको सोचना भी नहीं पड़ता है। अगर आपके पास दही है या तो अचार है तो पराठे के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। breakfast में बहुत ही इजी होता है paratha बनाना। तो आप में से किस किस को पसंद है ये paratha, आप मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुझे भी पता चले कि आपको breakfast में कैसा लगता है paratha खाना। तो यहाँ पर देखिए paratha हमारा रेडी हो चुका है। सेम प्रोसेस में बाकी की पराठे को भी हम तैयार कर लेंगे। अब हम चलते हैं इसको सेकने की प्रोसेस में। तो यहाँ पर एक तावा ले लिया है। तावा जैसे ही गर्म हो गया है हम उसमें पराठे को डाल देंगे। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात ये है, जब हम तावा को डाला था तो इसको अच्छे से पहले गरम कर लिया। इसके बाद हमने paratha डालने के बाद आज की जो फ्लेम है उसको हम एकदम से लो टू मीडियम पर रखा है और इसके बाद इसको अच्छे से सेक लीजिएगा। इसके बाद तेल या तो घी या तो बटर जो आपको पसंद है वो डालिए। तो क्या होगा ना, paratha जो है बहुत अच्छे से सेकने के बाद ही ये सब डालेंगे तो पराठे बहुत अच्छे से फूलेगा। आप देखिए यहाँ पर आपको मैं पास से थोड़ा सा दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये कितने अच्छे से फूल चुके हैं, तो आप देख सकते हैं। तो सेम प्रोसेस में इसी तरह अगर आप करते हैं तो आपकी जो पराठे हैं बहुत अच्छे से फूल के तैयार होगा। और अगर आप इसको क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा टाइम तक इसको सेकना पड़ेगा, तो थोड़ी सी क्रिस्पी बनेगी। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे soft paratha ही अच्छा लगता है। तो ये दिख तो रहा है अभी क्रिस्पी, लेकिन जब इसको थोड़ा सा मतलब निकालने के बाद जब ये थोड़ी सी ठंडा हो जाएगी ना तो ऑटोमेटिकली ये सॉफ्ट बन जाएगी। तो सेम प्रोसेस में बाकी की पराठे को भी हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आसानी से हमने पालक की जो paratha है, breakfast जो हेल्दी breakfast है वो हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नया है, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। मैं थोड़ा सा आपको पास से तोड़ के भी दिखाती हूँ कि पराठे हमारा कितने अच्छे से फूले थे। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए पराठे बहुत ही अच्छे से फूल चुके थे।
तो हमारे breakfast रेडी है। अब हम चलते हैं breakfast लेने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपने और अपने परिवार की ख्याल रखें।